दोस्तों, उत्तर प्रदेश B.ed छात्र संघ के द्वारा माननीय मुख्यमंत्री श्री योगी आदित्यनाथ जी को एक ज्ञापन सौंपा गया है। इसमें क्या कहा जा रहा है, आइए जानते हैं इस वीडियो में। यहाँ पर आपको पता होगा कि B.ed और B T C को लेकर के विवाद चल रहा है प्राथमिक शिक्षक भर्ती में अर्हता को लेकर के। विषय क्या है, चौदह जुलाई को जो आपकी सुनवाई होनी है इलाहाबाद हाई कोर्ट में, और इसके बाद उन्नीस जुलाई को आपकी सुनाई सुनवाई जो है सुप्रीम कोर्ट में भी होनी है। तो यहाँ पर जो ये लेटर भेजा गया है ये B.ed छात्र संघ के द्वारा भेजा गया है और प्रदेश अध्यक्ष का नाम भी यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे। इसमें ये कहा जा रहा है कि चौदह जुलाई को माननीय इलाहाबाद हाई कोर्ट में याचिका संख्या में B.ed को प्राथमिक में बचाए रखने हेतु तो सरकार की तरफ से ए जी अजय कुमार मिश्रा द्वारा पैरवी कराए जाने के संबंध में, यानी इनके तरफ से रिक्वेस्ट की जा रही है कि जो है आपका मामला चौदह जुलाई को सुनवाई होनी है, उसमें सरकार की तरफ से ए जी अजय कुमार मिश्रा पैरवी करें। महोदय, विनम्र निवेदन है कि हम सब उत्तर प्रदेश के B.ed अभ्यर्थी हैं जिन्होंने उत्तर प्रदेश प्राथमिक शिक्षक भर्ती में प्रतिभाग लेने के लिए उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा दो हज़ार इक्कीस में प्रतिभाग लिया, लेकिन माननीय इलाहाबाद हाईकोर्ट ने राजस्थान हाईकोर्ट के डबल बेंच के फैसले के आधार पर हम सभी B.Ed डिग्री धारकों के यूपी टेट के रिजल्ट पर रोक लगा दी है, जिसकी वजह से प्रदेश के लाखों B.Ed डिग्री धारकों के आगामी शिक्षक भर्ती में प्रतिभाग ना ले पाने का खतरा मंडरा रहा है। जैसा कि आपके संज्ञान में है कि B.Ed को प्राथमिक शिक्षक भर्ती में वर्तमान केंद्र सरकार के अनुमोदन और एन सी टी ई के अट्ठाईस जून दो हज़ार अठारह के अधिसूचना के आधार पर शामिल किया गया था, लेकिन कांग्रेस शासित प्रदेश राजस्थान द्वारा कोर्ट में B.Ed की तरफ से लचर पैरवी करने की वजह से आज राजस्थान सहित देश के एक करोड़ से अधिक B.Ed डिग्री धारकों के प्राथमिक शिक्षक भर्ती में शामिल ना हो, हो पाने के संकट बन गए हैं। अकेले उत्तर प्रदेश में ही B.Ed डिग्री धारकों की संख्या लगभग पंद्रह लाख है, जिसमें छात्रों ने एन सी टी ई के अट्ठाईस जून दो हज़ार अठारह की अधिसूचना को देखकर B.Ed करने का निर्णय लिया। एकदम सही बात यहाँ पर यह है कि किसी को कोई पता थोड़ी था कि ऐसा भविष्य में कोई स्थिति आएगी। तो बहुत सारे बच्चों ने जो दो हज़ार अठारह के बाद उन्नीस में जिन्होंने एडमिशन लिया, बीस में जिन्होंने एडमिशन लिया, इक्कीस में और जो बाईस में एडमिशन लेंगे, वो तो यही मान करके एडमिशन ले रहे हैं कि उनको प्राथमिक शिक्षक भर्ती और junior T G T, P G T, B E O इन सभी में मौका मिलेगा, क्योंकि इसमें जो एडमिशन ले रहा है B.Ed में उसकी कोई गलती नहीं है। हालांकि यहाँ पर राज्य सरकार को इस पर एक कानून बना देना चाहिए ताकि ये बार बार का झगड़ा झंझट ना हो, क्योंकि इसके पहले बहत्तर हज़ार पदों पर शिक्षक भर्ती हुई थी, उसमें भी B.Ed शामिल था, फिर B.Ed को बाहर कर दिया गया, और फिर अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती हुई, इसमें B.Ed शामिल नहीं था, और उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में फिर से B.Ed शामिल हुआ और फिर से ये मामला अटका हुआ है। तो रिक्वेस्ट यही है कि इस पर एक कानून बना दिया जाए, और हम तो यही कहेंगे कि जिस तरीके से B.Ed को प्राथमिक में शामिल किया जा रहा है छः माह का ब्रिज कोर्स करके, उसी तरीके से छः माह का ब्रिज कोर्स डी एल एड अभ्यर्थियों के लिए ऐड कर दिया जाए और इनको भी टी जी टी, पी जी टी और जितनी भी बीएड वाली भर्तियों में सम्मिलित करने का मौका मिलता है वो सभी चांसेस डी एल एड अभ्यर्थियों को दिया जाए ताकि इक्वल हो जाए, ये मामला शांत हो जाएगा। यहाँ पर यह कहा जा रहा है, आपसे निवेदन है कि उक्त तथ्यों को ध्यान में रखते हुए केंद्र सरकार द्वारा अनुमोदित तथा एन सी टी ई के अट्ठाईस छह दो हज़ार अट्ठारह के अधिसूचना को ध्यान में रखते हुए इलाहाबाद हाईकोर्ट में याचिका संख्या पंद्रह बारह बटे दो हज़ार बाईस प्रतीक मिश्रा बनाम स्टेट ऑफ यू पी में उत्तर प्रदेश के ए जी अजय कुमार मिश्रा जी के द्वारा बीएड के पक्ष में मजबूत पैरवी करवाने की कृपा करें ताकि उत्तर प्रदेश के पंद्रह लाख से अधिक बीएड डिग्री धारकों को न्याय मिल सके। ऑलरेडी उत्तर प्रदेश सरकार और केंद्र सरकार बीएड अभ्यर्थियों के पक्ष में है, तो बहुत ज़्यादा आपको घबराने की, टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। बाकी कुछ और नहीं कह सकते हम कि आगे क्या होगा, कोर्ट का जो निर्णय होगा वो सर्वमान्य होगा। इस बारे में आपकी क्या राय है, इस चीज़ को आप किस तरीके से देखते हैं, कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। इस वीडियो में इतना ही।